ओके, हेलो एवरीबॉडी, अपना नया लेक्चर शुरू करते हैं। अ, अभी तक हमने कुछ वन डायमेंशनल प्रॉब्लम सॉल्व की हैं, Schrodinger equation for one dimensional problems, okay, free, free particle, rectangular wells, finite infinite और फिर हार्मोनिक ऑसिलेटर। लेकिन अब हम जा रहे हैं थ्री डी प्रॉब्लम्स की ओर, और थ्री डी प्रॉब्लम्स में भी जिन प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व कर, करेंगे यहाँ पे इस कोर्स में वो हैं स्फेरिकली सिमेट्रिक पोटेंशियल्स। ओके, तो अभी ये इक्वेशन हम सॉल्व कर चुके हैं, del double dash plus k square which is a function of x, psi x equal to zero, okay, one dimensional case. Three dimension में जो करस्पॉन्डिंग श्रोडिंगर इक्वेशन है वो ये है, ओके, डेल स्क्वायर साई जो है वो एक्स वाई जेड तीनों कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन है, के स्क्वायर भी एक्स वाई जेड का function, again psi equal to zero, del square del two by del x two plus del two by del y two plus del two by del z two. K square जो हमने यहाँ पे लिखा है, मैंने एक्स वाई जेड लिखे हैं या वेक्टर are का function two m by h cross square E minus the potential. Again three dimension में मोस्ट जनरली जो पोटेंशियल है वेक्टर are का फंक्शन हो सकता है, वेक्टर are का मतलब एक्स वाई जेड तीनों कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड कर सकता है मोस्ट जनरली, तो इसीलिए के स्क्वायर के डिपेंडेंस भी तीनों पे हो सकती है। शॉर्ट में वेक्टर are हम उसे लिख सकते हैं, तो दिस। और साई भी जो है वेव फंक्शन भी तीनों कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन हो सकता है, so it also depends on. तो लेकिन अब यहाँ से आप देखें इमीडिएटली मैथमेटिकल जो <clears throat> लेवल है वो बढ़ गया है, ओके, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम थी ये वन डायमेंशनल प्रॉब्लम थी और सिंगल वेरिएबल एक्स। अब यहाँ पे आपके पास तीन इंडिपेंडेंट वेरिएबल है एक्स वाई जेड और पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं उनके रेस्पेक्ट में। So this is a partial differential equation in three variables. तो वन डायमेंशन का ही वो मैं एग्जांपल दूं फिर से, वन डायमेंशन में ही आप देख चुके हैं कि analytic solutions are very very rare. Analytic solutions निकालना बहुत स्पेशल केसेस में ही आप श्रोडिंगर इक्वेशन को एग्जैक्टली सॉल्व कर पाते हैं। वन डायमेंशन में आपने देखा कि जब हम स्पेशल फंक्शंस कुछ इंट्रोड्यूस कर पाए, हर्माइट पॉलिनोमियल, तब जाके हम हार्मोनिक ऑसिलेटर को सॉल्व कर पाए। तो इसे ये एक जनरल रूल समझिए, थ्री डायमेंशन में तो इक्वेशन पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन बन रही है, तो उसे सॉल्व करना हर केस में वैसे भी पॉसिबल नहीं होगा, और जहां वो पॉसिबल हो भी पाएगा वो भी कुछ खास कारणों से, जिन्हें सिमेट्री रीजंस आगे आएगा। तो <clears throat> हमारी स्ट्रेटजी क्या होने वाली है थ्री डायमेंशनल केस में? वैसे भी हम थ्री डायमेंशन में जनरल प्रॉब्लम को सॉल्व करने नहीं निकलेंगे स्फेरिकली सिमेट्रिक, लेकिन स्ट्रेटजी हमारी होगी हमारा पुराना साथी सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स। और सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स के बाद आप देखेंगे हमारी जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है वो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस में कन्वर्ट हो जाएगी। मतलब वेरिएबल डिपेंडेंस जो है या तो एक्स की या वाई की या जेड की या जो दूसरे कोऑर्डिनेट्स होंगे केवल उन पे डिपेंड करेगा। तो फिर आपकी केवल एक वेरिएबल में इक्वेशन है और डिफरेंशियल इक्वेशन तो है लेकिन ऑर्डिनरी, तो फिर उसे सॉल्व करना रिलेटिवली मच ईजियर हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हर केस में वो हो ही जाएगी फिर भी solve, but it would be much much easier. तो और ये भी गारंटी नहीं है कि सेपरेशन ऑफ वेरिएबल हर केस में वर्क कर जाएगा, बट ये हमारी स्ट्रेटजी होगी जहाँ हम जिन एग्जाम्पल्स को हम देखेंगे आगे। ओके, ये ध्यान रखिए कि कुछ बहुत खास तरह के पोटेंशियल्स के लिए सर्टेन पोटेंशियल्स, और वो भी कुछ आप खास तरह के कोऑर्डिनेट सिस्टम्स में जाएं खास कोऑर्डिनेट सिस्टम से हमारा मतलब क्या है, जो कि जो पोटेंशियल आपको दिया गया है उसकी सिमेट्री के अनुकूल है, उसकी सिमेट्री को रिस्पेक्ट करते हैं, तब जाके शायद आप श्रोडिंगर इक्वेशन उस पर्टिकुलर सिस्टम के लिए सॉल्व कर पाएँ। तो आर्बिट्री पोटेंशियल के लिए थ्री डायमेंशन में शायद पॉसिबल नहीं होगा। अगर आपके पोटेंशियल के पास कोई सिमेट्री है तो अगर आप कोई ऐसा कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ करें जो उस सिमेट्री को यूज़ कर रहा है, उसके लिए अडेप्टेड है, तो होपफुली शायद हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएँ using the trick of separation of variables. आगे आप देखेंगे कि ये मेथड किस तरह से हो रहा है। ओके, इनफैक्ट ये जो लेक्चर है अभी वाला, ये कंपैरेटिवली एक छोटा लेक्चर होगा। मैं इसमें मैथमेटिक्स कुछ नहीं कर रहा, इक्वेशंस मैंने लिखी हैं पर सीधे सीधे लिख रखी हैं, मैथमेटिक्स में नहीं कर रहा हूँ। मैं जस्ट आपको three D problems spherically symmetric की आउटलाइन देना चाहता हूँ। ओके, बट don't think कि इसके आगे के लेक्चर्स भी ऐसे होंगे। ये बेसिकली आप कह सकते हैं तूफान से पहले की खामोशी है। इससे आने वाले जो आगे आने वाले जो लेक्चर्स हैं they contain some great deal of dirty mathematics. ठीक है, कई कई पेजेस आप करते हैं तब आपका रिजल्ट निकलता है, but those are beautiful results. वो रिजल्ट्स ऐसे हैं जो आप काफ़ी पहले से सुनते आए हैं, यूज़ करते आए हैं। Let me give you example. आप हाइड्रोजन एटम में कहते हैं हमारे पास चार क्वांटम नंबर्स होते हैं, N, L, M and S. S को अगर हम ड्रॉप कर दें, स्पिन जो है, उसके अलावा तीन जो क्वांटम नंबर्स हैं एन, एल, एम, अभी तक आपको जस्ट वो रूल दिया गया था कि एन की वैल्यू वन टू थ्री होती है और एल की वैल्यू इतनी होती है और एम की वैल्यू माइनस इससे लेकर इस तक होती है। वो एडहॉक रूल्स की तरह आपको दिए गए, आप उनको यूज़ करते हैं, लेकिन वो क्वांटम नंबर्स ओरिजिनेट कहाँ से होते हैं ये हम आगे आने वाले लेक्चर्स की कैलकुलेशंस में देखेंगे। So the calculations become a bit tedious but the result and results are very beautiful. Okay, तो लेकिन अभी के लिए आउटलाइन देखते हैं। तो अब थ्री डी में कुछ प्रॉब्लम्स के मैंने यहाँ पे नाम लिखे हैं, जैसे फ्री पार्टिकल थ्री डायमेंशन में हम एक्चुअली सॉल्व कर चुके हैं। ठीक है, उसके सॉल्यूशंस इस प्रकार के थे, थ्री वन डायमेंशनल सॉल्यूशंस का मल्टीप्लिकेशन, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल ने एक्स वाई जेड अलग अलग एक्सिस के लिए सिंपली इस तरह की प्लेन वेव्स थी, उनके मल्टीप्लिकेशन, और ऐसे ही एनर्जी का जो भी एक्सप्रेशन था वो भी सबका सम था, अलग अलग डायरेक्शन के जो कंट्रीब्यूशंस थे उनका सम, ये मैंने पीछे वाले लेक्चर्स में कर रखा है। ऐसे ही हार्मोनिक ऑसिलेटर का हमने सॉल्यूशन वन डायमेंशन में किया था, पर लास्ट में मैंने मेंशन किया था कि थ्री डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर आपके पास हो, वो भी सेपरेशन ऑफ वेरिएबल से एक्स वाला टर्म अलग इक्वेशन में जाता है, वाई वाला दूसरे में, जेड वाला तीसरे में, और लास्ट सॉल्यूशन आपका basically three one dimensional harmonic oscillators के वेव फंक्शन के प्रोडक्ट के रूप में आता है। Hermite polynomial N one function of xi one e to power minus xi one square upon two, xi one x axis के करस्पॉन्डिंग का वेरिएबल है, एन वन उस एक्सिस के करस्पॉन्डिंग का quantum number, similarly in two H N two xi two this and similarly H N three. Okay, ये तो ये प्रॉब्लम्स वहाँ पे अगर पूरी तरह सॉल्व नहीं भी की है फिर भी ये कर कैसे पाए, ये थ्री डायमेंशन की प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉब्लम को सेपरेशन ऑफ वेरिएबल से ही अटेम्प्ट करते हैं। ओके, लेकिन वहाँ पे जो आपने सेपरेशन ऑफ वेरिएबल किया वो आपने ऑर्डिनरी जो कोऑर्डिनेट्स है, ऑर्डिनरी से मेरा सेंस है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स को मैं ऑर्डिनरी कह रहा हूँ, okay, they are no not ordinary in any sense, but जो आपके सबसे ज़्यादा परिचित है कोऑर्डिनेट सिस्टम, आपने उसी में भी ट्राई किया, उसी को आप लेके चले एक्स वाई जेड वाले, तो फ्री पार्टिकल हो या हार्मोनिक ऑसिलेटर हो या इवन जो पोटेंशियल वेल था वहाँ पे भी मैंने कहा था थ्री डायमेंशनल बॉक्स भी आपका बन सकता है, तो वहाँ पे थ्री डायमेंशनल वाली प्रॉब्लम्स भी आपकी सॉल्व हो सकती हैं। ओके, इसका कारण क्या है, इसके कारण को आप बाद में खुद ही आंसर देने की कोशिश कीजिए, क्यों ऐसा हो पाया कि यहाँ मैं उनको कार्टेशियन में ही सॉल्व कर पाया थ्री डायमेंशन में भी। अब लेकिन जिस तरह की प्रॉब्लम्स को हमने सॉल्व करने की कोशिश करनी है उनको हम कहेंगे स्फेरिकली सिमेट्रिक potentials. Okay, in general three dimension में कोई पोटेंशियल एक्स वाई जेड तीनों कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन हो सकता है, या आप उसे v function of vector r लिख सकते हैं। लेकिन उसी पोटेंशियल को आप आर थीटा और फाई कोऑर्डिनेट्स के टर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। ओके, कोऑर्डिनेट सिस्टम्स में मोस्ट प्रोबेबली आप स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम से फेमिलियर होंगे, लेकिन फिर भी मैंने साइड पे एक छोटा सी नोट दिया है। <clears throat> आप एक किसी पॉइंट को डिस्क्राइब करने के लिए या तो उसके कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स यूज़ कर सकते हैं एक्स वाई जेड, या इंस्टेड ऑफ that आप spherical polar coordinates r theta phi use कर सकते हैं, जहां एक्स वाई जेड और आर थीटा फाई के भी जो रिलेशंस हैं मैथमेटिकल वो इस प्रकार के होते हैं, जिन्हें हम ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस कहते हैं। इनफैक्ट इनके इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन भी यहाँ से निकले, निकाले जा सकते हैं। मैं जस्ट एक को मेंशन करूँ, आर स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square and so and so on, तो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन। लेकिन ये थीटा और फाई होते क्या हैं, इसको थोड़ा समझ लें। ये कोई पॉइंट है, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में इस पॉइंट को स्पेसिफाई करने के लिए, इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए ओरिजिन से स्टार्ट करके आप तीन नंबर्स बताते हैं, तीन वैल्यूज बताते हैं। पहली this are, ये आर है distance from the origin, just कितनी वो पॉइंट ओरिजिन से कितनी दूर है। लेकिन केवल आर बता के आप पॉइंट को कंप्लीटली स्पेसिफाई नहीं कर करते हैं, क्योंकि पूरा एक स्फेरिकल सरफेस है ऑफ रेडियस are जिसके सारे पॉइंट्स के लिए डिस्टेंस ओरिजिन से बराबर है, तो केवल आर बता के काम नहीं चलता है। तो उसके अलावा हम, उसके अलावा इस पॉइंट को यूनिकली स्पेसिफाई करने के लिए हमें दो एंगल्स और सप्लाई करने पड़ते हैं। एक angle theta <clears throat> which is called the azimuthal angle, और बेसिकली आप इसे ऐसे याद रखिए, this is the angle down from the Z axis. वो जो जिस पॉइंट की आप बात कर रहे हैं उसे ओरिजिन से ज्वाइन कीजिए। ये जो लाइन है ये एक्स जेड एक्सिस के साथ जितना एंगल बनाती है वो हमारा थीटा होता है। और सिमिलरली फाई, एक और एंगल की जरूरत पड़ती है फाई। फाई वो एंगल होता है, आप इस पोजीशन से जो इस पॉइंट के को आप डिस्क्राइब करना चाह रहे हैं वहां से एक्स वाई प्लेन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए, और जहां पे वो परपेंडिकुलर पड़े एक्स वाई प्लेन पे उसको आप फिर से ओरिजिन से ज्वाइन कीजिए। रेड लाइन वो है, ये ब्लू लाइन जो डॉटेड लाइन मैंने बनाने की कोशिश की, ये परपेंडिकुलर ड्रॉप किया एक्स वाई प्लेन में। एक्स वाई प्लेन पे परपेंडिकुलर माना इस पी पॉइंट पे पड़ा, तो अब ओरिजिन को इस पी पॉइंट से ज्वाइन कीजिए, तो ये, ये जो एक्स एक्सिस है इसके साथ इस रेड लाइन का जो एंगल है ये बेसिकली फाई है। थ्री डायमेंशन में अगर आप थोड़ा अपना इमेजिनेशन ओपन कर सकें तो बेसिकली कोई बुक आपने रखी है और बुक के अलग-अलग पेजेस जिस तरह से अलग-अलग एंगल पे खुले रहते हैं तो वो एंगल आपका फाई मेजर करता है। ओके, बेसिकली वो एक्स जेड प्लेन से एंगल होता है। ओके, बट अभी मैं उस डिस्क्रिप्शन में नहीं जा सकता हूँ। और आर थीटा और फाई, तो इन्हीं कोऑर्डिनेट्स को आप एक्स वाई जेड के बजाय इन कोऑर्डिनेट्स को भी यूज़ कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम की डिमांड क्या है, उसके हिसाब से कार्टेशियन को यूज़ करना सबसे आसान रहता है।
लेकिन कभी-कभी प्रॉब्लम की डिमांड हो सकती है कि कार्टेशियन में उसे सॉल्व करना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है या कार्टेशियन में सॉल्व करना टफ हो रहा है, तो हो सकता है आपको ये वाला कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ करना पड़े। ओके, और ये जो आर, थीटा और फाई वेरिएबल्स हैं, इनकी जो वैल्यूज़ की रेंज है, r ranges from zero to infinity, origin से डिस्टेंस मिनिमम जीरो हो सकती है और it can go up to infinity. Theta जो एंगल है वो जीरो से पाई तक वेरी होता है। थीटा है angle down with the z axis, तो आप सोचेंगे अच्छा theta equal to zero, five, ten, twenty, ninety, one eighty, और उसके बाद थीटा और बढ़ेगा। थीटा बढ़ नहीं रहा है, इस साइड की जो लाइन्स हैं उनका एंगल भी पाँच, दस, पंद्रह से ही शुरू हो रहा है, तो मैक्सिमम जो एंगल हो सकता है वो माइनस जेड एक्सिस के करस्पॉन्डिंग पॉइंट का, जो कि पाई के बराबर हो सकता है। और ये जो फाई वाला एंगल है, फाई बेसिकली इस प्लेन में एंगल को नाप रहा है, ये वाला, तो फाई जो एंगल है basically runs from zero to two pi. अगर आप प्लेन पोलर कोऑर्डिनेट्स जानते हैं, जिन्हें हम नॉर्मली थीटा, आर और थीटा यूज़ करते हैं उनके लिए सिंबल्स, एक्चुअली वो इसी का रिस्ट्रिक्टेड वर्जन है। अगर आप जेड डायमेंशन में ना जा रहे हों तो आर और फाई होते हैं एक्चुअली, जो हमारे स्फेरिकल पोलर के आर और फाई होते हैं वो नॉर्मली जो आपके प्लेन पोलर कोऑर्डिनेट्स के जिन्हें आप आर और थीटा लेते हैं वो, तो ये हमारा है स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब क्यों हम इसके स्फेरिकल पोलर पे मैंने इतना डिस्क्रिप्शन यहाँ पे किया, क्या जरूरत थी इसकी। <clears throat> अब हम स्फेरिकली सिमेट्रिक पोटेंशियल्स पहले डिफाइन करते हैं। नॉर्मली मैंने कहा थ्री डायमेंशन में कोई पोटेंशियल है, अगर आप उसे स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में उसका एक्सप्रेशन लिखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस की मदद से, आपका हो सकता है ओरिजिनल एक्सप्रेशन कार्टेशियन में दिया हो, आप एक्स वाई जेड की जगह ये वैल्यूज रखिए तो आपको उसी पोटेंशियल का नया एक्सप्रेशन मिलेगा जो आर और थीटा और फाई को कंटेन करता है, मतलब उनके टर्म में। लेकिन इंसिडेंटली अगर ऐसा हो कि आपको जो पोटेंशियल दिया गया है, प्रॉब्लम आपके पास जो है उसका पोटेंशियल थीटा और फाई पे डिपेंड ना कर रहा हो, केवल आर कोऑर्डिनेट पे डिपेंड कर रहा हो, तो ऐसे पोटेंशियल्स को हम कहते हैं स्फेरिकली सिमेट्रिक पोटेंशियल। मैं सीधे एक एग्जाम्पल लेता हूँ, वहाँ से क्लियर होगा। हाइड्रोजन एटम में एक न्यूक्लियस होता है प्लस जेड ई चार्ज का, बाहर एक इलेक्ट्रॉन होता है माइनस ई चार्ज। उस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी इतनी होती है, यहाँ मैंने constant one upon four pi epsilon zero को छोड़ दिया है, बट इस नेचर की होती है। जेड ई स्क्वायर कॉन्स्टेंट है, पोटेंशियल है one upon r square dependent. इस एक्सप्रेशन में आर तो आ रहा है लेकिन थीटा फाई कहीं नहीं है, इसका मतलब ये पोटेंशियल क्या है, स्फेरिकली सिमेट्रिक। क्यों इसे स्फेरिकली सिमेट्रिक कह रहे हैं? आप आर वन डिस्टेंस पे एक पॉइंट लीजिए, ये ये न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन हमारा आर वन डिस्टेंस पे है, लेकिन अगर आप आर वन डिस्टेंस का एक स्फेरिकल सरफेस कंस्ट्रक्ट करें तो इस स्फेरिकल सरफेस पे आप कहीं भी खड़े हो जाएं, वो इलेक्ट्रॉन कहीं भी हो, तो पोटेंशियल की वैल्यू बराबर बनेगी, क्योंकि पोटेंशियल केवल आर वन स्क्वायर पे डिपेंड करेगा। इसी तरह से अगर आप एक दूसरी डिस्टेंस पे खड़े हो जाएं, से are to, तो उस अगेन एक स्फेरिकल सेल सोचिए जिसका रेडियस are to है, तो इस पूरी स्फेरिकल सरफेस के ऊपर हर पॉइंट पे पोटेंशियल सेम होगा, वो आपकी बार ये डिनोमिनेटर में are to square का फैक्टर लेके पता लगेगा। एंगल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, एंगल थीटा और फाई कुछ भी हो, बस इस स्फीयर की सरफेस पे जब तक है दिस, तो आप देख सकते हैं स्फीयर्स की सरफेस पे पोटेंशियल कांस्टेंट है, तो स्फेरिकल सिमेट्रिक सिस्टम तो है, तो इसे हम कहेंगे स्फेरिकली सिमेट्रिक सिस्टम। तो हाइड्रोजन एटम हमारा प्राइम एग्जाम्पल होगा। इनफैक्ट हो सकता है मैं आगे प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए कोई स्फेरिकली सिमेट्रिक की कोई जनरल प्रॉब्लम भी सॉल्व कर रहा हूँ और मैं हो सकता है वहाँ पे उसे हाइड्रोजन एटम बोल के वो करता हूँ, बट ओके। अच्छा, फ्री पार्टिकल हमने वन और थ्री डायमेंशन में दोनों में सॉल्व किया है। मैं थ्री डायमेंशनल फ्री पार्टिकल की बात करूँ, थ्री डायमेंशनल फ्री पार्टिकल भी वैसे एक, एक <clears throat> स्फेरिकली सिमेट्रिक पोटेंशियल है। कैसे?
फ्री पार्टिकल का मतलब पोटेंशियल सब जगह क्या है, कांस्टेंट, और हम इसे सिंप्लिसिटी के लिए जीरो ले लेते हैं, पर जो भी केस हो हर जगह पोटेंशियल कांस्टेंट है। इस स्फीयर की सरफेस पे जितना है उतना इस स्फीयर की सरफेस पे भी है, सब जगह, लेकिन एक किसी भी पर्टिकुलर स्फीयर की सरफेस पे कांस्टेंट है तो वही तो स्फेरिकली सिमेट्रिक है। इस समय सिमेट्री स्फीयर से ज़्यादा और आगे की है, पर स्फेरिकल सिमेट्री तो है ही है। ओके, ये फ्री पार्टिकल प्रॉब्लम जो है स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम होती है। ऐसी हार्मोनिक ऑसिलेटर आइसोट्रोपिक वाला, आइसोट्रोपिक वाला जिसकी सारी डायरेक्शंस में जो ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी है क्लासिकल बराबर हो एक्स वाई और जेड में, तो उस केस में उस एक्सप्रेशन को इसमें रिड्यूस हो जाता है। ओके, ओमेगा स्क्वायर कॉमन आता है, X square plus Y square plus Z square, वो मिलके बनता है आर स्क्वायर। थीटा और फाई कहीं नहीं दिख रहे हैं, spherically symmetric potential. Isotropic harmonic oscillator जो है आप उसे कार्टेशियन से भी सेपरेशन ऑफ वेरिएबल से सॉल्व कर सकते हैं, उसका आंसर कुछ इस तरह का आता है। ओके, लेकिन आप उसे ये जो हम यहाँ पे अब मेथड आपका डिस्क्राइब करने वाले हैं आने वाले लेक्चर्स में, स्फेरिकली सिमेट्रिक पोटेंशियल से का जो मेथड है उससे भी आप उसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हमने थ्री डायमेंशनल रेक्टेंगुलर बॉक्स का भी मैंने थोड़ा डिस्क्रिप्शन किया था, पूरा सॉल्व इसे नहीं किया था, वन डी वाला किया था, पर यहाँ भी सॉल्यूशंस रिपीट होते हैं, पूरा सॉल्यूशन तीन वन डायमेंशनल सॉल्यूशंस का मल्टीप्लिकेशन होता है। उसी का काउंटर पार्ट आप एक सोच सकते हैं थ्री डायमेंशन में, आप उसे स्फेरिकल पोटेंशियल बॉक्स कह सकते हैं। जैसे वन डायमेंशनल बॉक्स ध्यान करो किस तरह से होता है, इनफाइनाइट वाला पार्टिकल केवल माइनस ए से ए तक फ्रीली घूम सकता है और उसके बाहर वो एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता है। तो थ्री डायमेंशन में आप सोचिए एक स्फीयर है किसी रेडियस का, से ए ही इसका रेडियस कहें, और इस रेडियस के अंदर वो पार्टिकल फ्री है, कहीं भी रोम कर सकता है, पर इस रेडियस से बाहर वो एग्जिस्ट नहीं कर सकता है, इनफाइनाइट पोटेंशियल उसे रोक रहा है। तो ये एक स्फेरिकली सिमेट्रिक सिस्टम है जिसकी शेप स्फेरिकल पोटेंशियल जैसी है, तो ये इसका काउंटर पार्ट होगा। तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम हमारी हो सकती हैं जहां पोटेंशियल क्या हो, स्फेरिकली सिमेट्रिक। तो स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की हमारी एक जनरल आउटलाइन होगी, ठीक है, ओके। अच्छा, तो अब ट्रिक क्या होगी, जैसे मैंने पहले कहा अगर स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम है तो हमारा तरीका होगा सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स की वाली ट्रिक, लेकिन इस बार आपको उस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए भी X Y Z coordinates help नहीं करेंगे, आपको स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में अपनी प्रॉब्लम को लिखना पड़ेगा। आपको हर क्वांटिटी जो एक्स वाई जेड के टर्म में थी आपकी श्रोडिंगर इक्वेशन से स्टार्ट करते हुए आपको यहाँ जो हर एक क्वांटिटी है उसको आपको आर थीटा फाई के टर्म में एक्सप्रेस करना पड़ेगा। उसमें आपकी मदद करेंगे ये इक्वेशंस, ये ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस अप्रोप्रिएटली। ओके, अच्छा, और फिर एक और चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे, स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम्स का जो सॉल्यूशन है उसमें से लगभग आधा सॉल्यूशन आप बिना we are की एग्जैक्ट फॉर्म जाने भी पता कर सकते हैं। क्या मतलब है इसका? अगर आपको केवल मैं इतना बता दूं कि पोटेंशियल स्फेरिकली सिमेट्रिक है, आर का फंक्शन है, केवल आर का फंक्शन है, लेकिन वो आर का कौन सा फंक्शन है, वन अपॉन are square वाला है कि आर क्यूब वाला है कि some other function of R है, वो मैंने आपको एग्जैक्ट फॉर्म नहीं भी बताई, आर डिपेंडेंस नहीं भी बताई, फिर भी आप स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम की आधी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। You will see these in the coming lectures. और आप देखेंगे वो जो आधा आप सॉल्यूशन करते हैं, आधे से मेरा मतलब है पोटेंशियल बिना पता किए जितना सॉल्यूशन कर पा रहे हैं, एग्जैक्ट फॉर्मूला we का नहीं पता है, केवल ये पता है कि उसमें केवल आर आता है, थीटा फाई नहीं आते हैं। तो वहाँ आप देखेंगे जो आप हाइड्रोजन एटम में जैसे एल और एम क्वांटम नंबर्स की बात करते हैं ना, azimuthal quantum number and magnetic quantum number, वो आपके इमर्ज होंगे। तो आप यहाँ से एक चीज़ और वो बैठा लीजिए दिमाग में कि एल और एम क्वांटम नंबर जो हैं ये स्पेसिफिक केवल हाइड्रोजन के लिए नहीं है। स्फेरिकली सिमेट्रिक कोई भी पोटेंशियल आप सॉल्व करेंगे आपको ये, ये क्वांटम नंबर्स, इन दोनों को मिला के मैं एंगुलर मोमेंटम क्वांटम नंबर्स कहूँगा। ओके, आगे आप देखेंगे वाई ऐसा क्यों कर रहे हैं, बट ये जो दो क्वांटम नंबर्स हैं ये हमारे ऑटोमेटिकली इमर्ज होंगे। तो अब प्रॉब्लम जो है उस, उसको मैथमेटिकली देखते हैं क्या करने वाले हैं। अब ये टास्क ईजी नहीं है। क्यों ईजी नहीं है? सबसे पहला पार्ट, डेल स्क्वायर ऑपरेटर अब अगर कार्टेशियन में आप यूज़ करें, del two by del x two plus del two by del y two plus del two by del z two, simply ऐसा दिखता है। लेकिन अगर आप इसे आर, थीटा और फाई के टर्म्स में एक्सप्रेस करें, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में एक्सप्रेस करें, तो डेल स्क्वायर का जो एक्सप्रेशन बनता है it becomes this monstrous expression. लेकिन ये एक्सप्रेशन आपको ग्रेजुअली प्रैक्टिस के साथ आपके उसमें आ जाएगा, जहन में आपको जिसे हम कहते हैं याद हो जाएगा, प्रैक्टिस के साथ होगा। ओके, तो let me read the expression once. One upon r square del by del r of r square del by del r. ये फर्स्ट टर्म को ही आप देखें, इसमें डेल बाई डेल आर के आगे स्पेस खाली है। डेल स्क्वायर ऑपरेटर जिस चीज़ पे एक्ट कर रहा होगा, माना साई पे, हमारे वेव फंक्शन पे एक्ट कर रहा है तो यहाँ साई होगा, एफ पे एक्ट कर रहा है तो एफ, तो ये स्पेस उसलिए खाली है, जिस चीज़ पे आप एक्ट कर रहे होंगे वो यहाँ आएगी। फिर अगला term one upon r square sine theta del by del theta of sine theta del by del theta, इस डेल बाई डेल थीटा के आगे भी स्पेस खाली है। ये बाहर वाले के आगे स्पेस खाली नहीं है, वो तो इस पार्ट पे ऑपरेट कर रहा है, लेकिन ये वाला del by del theta last में किस पे ऑपरेट करेगा, जो फंक्शन आपने यहाँ लिखा होगा। जैसे इस वाले केस में अगर ये डेल स्क्वायर एफ होता है तो एफ का ही double differentiation with respect to x, with respect to y, with respect to z. तो वैसे ही अगर यहाँ साई लिखा है तो साई यहाँ पे भी लेना पड़ेगा, यहाँ पे भी, और लास्ट में ये term one upon r square sine square theta del two by del phi two, ये भी साई पे एक्ट करेगा। तो ये दिस मॉन्स्टर्स एक्सप्रेशन। ओके, अब ये एक्सप्रेशन आता कहाँ से है, इसको मैं अभी तो बिल्कुल नहीं बता सकता। क्लासरूम टीचिंग में मैं हमेशा इसे हम सॉल्व करके निकालते हैं, बट अभी मैं नहीं कर सकता हूँ। बट मैं सिंपली ये कह रहा हूँ, जो ये हमारी ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस थी कि X Y Z R theta phi से किस तरह से रिलेटेड हैं, और जो हमारा चेन रूल ऑफ डिफरेंशिएशन होता है उससे ये निकल के आता है। ओके, अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो आप अगर कमेंट्स लिखेंगे वीडियो के एंड में, खासकर एमएससी वाले स्टूडेंट्स को तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, तो वो मैं कोशिश करूंगा उसका मैं एक अलग से एक लेक्चर बना लूँ, लेकिन अभी मैं उसे पे नहीं जा रहा हूँ। ओके, तो लेकिन ये डेल स्क्वायर का ये एक्सप्रेशन हमें यूज़ करना है। तो आप देख लीजिए कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ने वाली है, आपका इस वाले से काम नहीं होने वाला है, वो आप आगे देख लेंगे कि इससे काम क्यों नहीं बना, तो फिर ये वाला ही काम करता है, लेकिन इसका एक्सप्रेशन ऐसा है, much much involve than this one. अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ और आप वो कर सकते हैं, अगेन आप जस्ट अभी नोट कर सकते हैं, बट एल एक्स का ऑपरेटर मैंने पीछे हमने डिराइव किया था कि क्लासिकल वाले एक्सप्रेशन से कि वो Y P Z minus Z P Y, और पी जेड का ऑपरेटर आप खुद रख दें तो वो होता है minus iota h cross Y del by del Z minus Z del by del Y. Angular momentum के एक्स कंपोनेंट का ऑपरेटर, ऐसे वाई का और ऐसे जेड का भी आप ऑपरेटर लिख सकते हैं एंगुलर मोमेंटम के कंपोनेंट्स का। लेकिन ये एक्सप्रेशन जो है अगेन ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में है, वाई आ रहा है differentiation with respect to Z, Z differentiation with respect to Y. Again वो जो ट्रांसफॉर्मेशन वाला मेथड है, ट्रिक है, ट्रिक क्या है वो मतलब स्टेप है, एक्स वाई जेड को हटा के उनकी जगह आप आर थीटा फाई को लाइए यहाँ ऊपर भी और डिफ्रेंशिएशन में भी अप्रोप्रिएटली, तो आपको एल एक्स का एक एक्सप्रेशन मिलेगा in terms of R theta phi. तो आप लोग में से उसे ट्राई कीजिए किसी सोर्स से देख के, इसको भी ट्राई कीजिए कहाँ से आता है। एल एक्स को भी आप R theta phi spherical polar coordinates में एल एक्स का एक्सप्रेशन ऑब्टेन कीजिए, उसी तरह से एल वाई का एक्सप्रेशन, उसी तरह से एल जेड का एक्सप्रेशन, और finally L X L Y L Z के एक्सप्रेशन आ गए तो उनमें से हर एक को स्क्वायर करके एल स्क्वायर ऑपरेटर का एक्सप्रेशन आप निकालिए। बीच में आपकी मैथमेटिक्स में बहुत सारे टर्म आएंगे, बट पर लास्ट में वो सारे टर्म बहुत सारे सिंप्लीफाई होके और वो होके एक्सप्रेशन सिंपल होता है जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। ऐसा ही डेल स्क्वायर की कैलकुलेशन में भी होता है। डेल स्क्वायर का जब आप एक्सप्रेशन लिखते हैं वहाँ बीस, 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 तीस, चालीस टर्म्स तक आएंगे, लेकिन लास्ट में वो सिंप्लीफाई होके ये लास्ट तीन टर्म में आप उसे रिड्यूस कर सकते हैं। ऐसे ही ये एल स्क्वायर में भी होगा। और इनफैक्ट आप इस एल स्क्वायर का एक्सप्रेशन निकालेंगे, ये बनेगा। आप इस एक्सप्रेशन और इस एक्सप्रेशन को कंपेयर कीजिए, एल स्क्वायर के एक्सप्रेशन का ये वाला पार्ट जो मैंने स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है और ये डेल स्क्वायर के पीछे के दो टर्म्स देखिए, ये दोनों सेम है apart from some other factors. यहाँ वन अपॉन are square इन दोनों में अगर आप कॉमन ले लें तो उसके अलावा यहाँ जो कुछ बचता है वो यही, यही क्वांटिटी है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। तो इसी उसके कारण मैं ये नीचे वाली लाइन पहले लिख सकता हूँ, ये हमारे लिए बहुत यूजफुल होगी कि जो लाप्लासियन ऑपरेटर होता है, डेल स्क्वायर ऑपरेटर जो होता है वो होता है बेसिकली this first term, और ये जो सेकंड टर्म है ये एल स्क्वायर ऑपरेटर है apart from a factor of h cross square and r square and a minus sign, बस। तो ये, ये okay, this will be useful for us. और जो आप, मैंने आपको कहा आप एल जेड के ऑपरेटर को अलग से कंप्यूट कीजिए स्फेरिकल पोलर में, एल जेड का ऑपरेटर भी कंपैरेटिवली काफ़ी ईजी एक्सप्रेशन बनता है उसका, minus I h cross del by del phi. L X और एल वाई के उतने सिंपल नहीं होते हैं, but you have to do this mathematics at least once in your life, you have to get your hands dirty. तो मैं आपसे वो करूँगा कि आप लोग बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप ये मैथमेटिक्स अपने एंड से करना शुरू कीजिए। ओके, मैं यहाँ पे नहीं बता पा रहा हूँ। तो ये चीज़ें डेल स्क्वायर का एक्सप्रेशन ये हम बार बार यूज़ करेंगे, एल स्क्वायर का इसी का ये वाला पार्ट एल स्क्वायर है और एल जेड का ऑपरेटर ये होता है। ओके, अच्छा एक और चीज़ जो फिर मैं इस कोर्स में नहीं कर पाऊंगा but in detail, uh, MSc के स्टूडेंट्स के लिए अगेन, जब हम हाइड्रोजन एटम प्रॉब्लम पे इन पर्टिकुलर जाएंगे तो हाइड्रोजन एटम प्रॉब्लम जो है वो एक्चुअली वन बॉडी प्रॉब्लम नहीं है, वो शुरू से ही टू बॉडी प्रॉब्लम है। हाइड्रोजन एटम में एक न्यूक्लियस होता है और एक इलेक्ट्रॉन होता है। ओके, इवन ये चीज़ हम बोर मॉडल में भी करते हैं। बोर मॉडल में इनिशियली तो हम बोर मॉडल केवल इलेक्ट्रॉन को के मोशन को वो करके निकाल लेते हैं सॉल्व, लेकिन बाद में हम कहते हैं भाई न्यूक्लियस का भी तो मोशन हो रहा होगा। जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहा है, हम ये नॉर्मली ये कहते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है। सही स्टेटमेंट ये है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन दोनों अपने म्यूचुअल सेंटर ऑफ मास जो है सिस्टम का उसके चारों ओर घूम रहे हैं। अगर न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन का सेंटर ऑफ मास यहाँ पे है, क्योंकि न्यूक्लियस बहुत हैवी होता है तो वो सेंटर ऑफ मास न्यूक्लियस के बहुत करीब बनता है, इनफैक्ट वो न्यूक्लियस के अंदर ही बनेगा, न्यूक्लियस इतना हैवी होता है। पर से इस फिगर में मैंने यहाँ पे दिखाया, ये इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास है पी, तो ये न्यूक्लियस भी इस पी के अराउंड एक सर्किल में घूम रहा है, छोटे सर्किल में, और इलेक्ट्रॉन भी इस पी के अराउंड एक सर्किल में घूम रहा है, तो वो उसके अराउंड नहीं होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे इस चीज़ बोर मॉडल में हम करते हैं, तो उससे जिसे हम कहते हैं इफेक्ट ऑफ न्यूक्लियर मोशन, उसका करेक्शन टर्म आता है जो बहुत छोटा होता है लेकिन कर सकते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पे भी अगर हम स्टार्ट से देखें, आपके पास सिस्टम में दो मासेज हैं, एम वन एम टू। वो मैं पहले फिर से बोर मॉडल में देखें, बोर मॉडल में दो masses M one M two, nucleus और इलेक्ट्रॉन, और बाद में उस प्रॉब्लम को आप फाइनली रिड्यूस करते हैं तो वहाँ एक टोटल एम आता है, M is M one plus M two, total mass of the system, और एक मास आता है mu which is called the reduced mass of the system. Okay, ये मैकेनिक्स का वो है, एक डिस्कशन मैकेनिक्स में आता है, reduction of two body problem into one body problem via the introduction of reduced mass. तो वो आइडिया बोर मॉडल में आता है। लेकिन यहाँ पे आप श्रोडिंगर इक्वेशन से स्टार्ट कर, कर रहे हैं, लेकिन श्रोडिंगर इक्वेशन में भी अमेजिंगली अगर आप उसी तरह से प्रॉपर मैथमेटिक्स करके आए तो यहाँ भी इसी तरह का सेपरेशन होता है। आपकी प्रॉब्लम एक एम टोटल मास वाले टर्म में और एक रिड्यूस्ड मास वाले टर्म में ब्रेक हो जाती है। अगेन मैं उसकी आउटलाइन यहाँ पे दे रहा हूँ। माना आपके दो जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन, उनके कोऑर्डिनेट्स हैं आर वन और R two. R one vector है मतलब X one Y one Z one, R two means X two Y two Z two. आप इनकी जगह दो नए कोऑर्डिनेट्स इंट्रोड्यूस कीजिए, एक को मैं कहूँगा सेंटर ऑफ मास कोऑर्डिनेट, जो जिसकी डेफिनेशन ये होती है, और एक है रिलेटिव कोऑर्डिनेट। रिलेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन के सापेक्ष न्यूक्लियस का है। हो सकता है ओरिजिन आपने यहाँ माना हो, ये आपका ओरिजिन है, तो आर वन ये है, are to ये है, लेकिन इसके रेस्पेक्ट में ये कहाँ स्टैंड कर रहा है, वो रिलेटिव कोऑर्डिनेट है हमारा R one minus R two. तो अब इस सिस्टम का आप हैमिल्टोनियन लिखिए। टू बॉडी प्रॉब्लम्स के लिए हमने हैमिल्टोनियन नहीं लिखा है, लेकिन आप सीधे वहाँ से याद कीजिए, हमने सबसे सिंपल सिस्टम में हैमिल्टोनियन कैसे कंस्ट्रक्ट किया था सबसे शुरू में, deriving the Schrodinger equation. System की काइनेटिक एनर्जी लिखी प्लस पोटेंशियल एनर्जी और हर चीज़ को ऑपरेटर से रिप्लेस कर दिया। तो अगर आप इस सिस्टम को अब देखें, दो पार्टिकल्स हैं, इसकी काइनेटिक एनर्जी का टर्म आएगा, इसकी काइनेटिक एनर्जी का टर्म आएगा, और ओवरऑल सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी का एक टर्म आएगा। पोटेंशियल एनर्जी अलग अलग नहीं होती है कि इसकी अलग इसकी अलग, पोटेंशियल एनर्जी तो केवल minus Z E square upon R है पूरे सिस्टम की। तो इस सिस्टम का जो हैमिल्टोनियन है वो कुछ इस प्रकार का होगा, minus h cross by two M one del one square, M one first particle का mass, del one, del one का मतलब है इस समय डिफरेंशिएशन एक्स वाई जेड के रेस्पेक्ट में तो है, लेकिन फर्स्ट वाले पार्टिकल के कोऑर्डिनेट्स के रेस्पेक्ट में X one square del two by del X one two plus del two by del one Y one two this. Similarly del two square का भी इसी तरह से मतलब होगा। तो ये है kinetic energy term corresponding to the first particle, ये है kinetic energy term corresponding to the second particle, और ये पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन पोटेंशियल एनर्जी इस सिस्टम की पहले से ही रिलेटिव कोऑर्डिनेट पर डिपेंड करती है, वो केवल इस पर डिपेंड करती है न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन कितना दूर है, वो उस वेक्टर पे भी डिपेंड नहीं करती है। In fact spherically symmetric potential है, यहाँ से यहाँ तक की इलेक्ट्रॉन की डिस्टेंस कितनी है दिस, तो इसीलिए वो mod of R one minus R two relative coordinate के मॉड पे डिपेंड करती है दिस। अब अगर आप ये सब्सटीट्यूशन यहाँ अप्रोप्रिएटली करें फिर से, तो आप ये प्रॉब्लम आपके ये एक्सप्रेशन हैमिल्टोनियन का लास्ट में कुछ इस तरह से आपका ब्रेक हो जाएगा। This might not be exact but something like this.
एक आपका minus h cross by two mu del square type का टर्म फिर से बनेगा, पर यहाँ मास की जगह म्यू आएगा। और ये जो डेल स्क्वायर है इसमें जो डिफ्रेंशिएशन जिन वेरिएबल्स के रेस्पेक्ट में होगा वो रिलेटिव वाले कोऑर्डिनेट्स होंगे। ये हमने आर रिलेटिव डिस्क्राइब किया इस तरह से, तो आर रिलेटिव के कंपोनेंट्स माना एक्स रिलेटिव, वाई रिलेटिव और जेड रिलेटिव, ये तीन है। तो इस वाले डेल में जो तीन डिफ्रेंशिएशन होंगे उन्हीं तीन एक्स वाई जेड के रेस्पेक्ट में होंगे, रिलेटिव वाले जो हैं ये। और पोटेंशियल एनर्जी तो पहले से ही we relative का एक्सप्रेशन है, तो इन दोनों को मैंने एक साथ क्लब किया। ये वो पार्ट है जो रिलेटिव कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड करता है। और उसके अलावा एक टर्म और आपको मिलेगा, उसमें पोटेंशियल एनर्जी का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी पूरी तरह इसके साथ क्लब हो गई है। और दूसरा एक टर्म होगा, अगेन वो काइनेटिक एनर्जी जैसा टर्म दिखेगा, minus h cross by two m, लेकिन ये एम होगा total mass of the system. और उसके साथ एक डेल स्क्वायर वहाँ भी मिलेगा, पर इस डेल स्क्वायर में, जिसमें मैंने यहाँ पे डेल स्क्वायर सी एम लिखा है लेकिन यहाँ डेल स्क्वायर सी लिखा है, ये सी है ये सेंटर ऑफ मास वाला coordinate. Centre of mass coordinate में भी तीन कंपोनेंट होंगे, X C, Y C, Z C. तो इस डेल स्क्वायर में वही वाले आएंगे, del two by del X C square plus del two by del Y C square plus del two by del Z C square. ये okay, this takes a bit of work, आपको जिसे हम कहते हैं एल्बो ग्रीस का यूज़ करना पड़ेगा, but finally you get here. और अब आप इसे देखें, ये बोर मॉडल या टू, जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स में two body problem one body problem में रिड्यूस होती है, वही चीज़ यहाँ पे आपको नजर आएगी। ये जो पार्ट है यहाँ पे हैमिल्टोनियन का, ये सिस्टम के रिलेटिव मोशन को डिस्क्राइब कर रहा है, रिलेटिव कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड कर रहा है। न्यूट्रॉन, भाई न्यूक्लियस के रिस्पेक्ट में इलेक्ट्रॉन कहाँ है, किस प्रकार का मोशन कर रहा है। और ये जो है, ये वाला टर्म फिर क्या डिपिक्ट कर रहा है, ये सेंटर ऑफ मास का मोशन डिपिक्ट कर रहा है। आप इसे इस तरह से इमेजिन कीजिए, हो सकता है मेरा इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चक्कर लगा रहा है, लेकिन मेरा पूरा हाइड्रोजन एटम किसी डायरेक्शन में किसी वेलोसिटी से ड्रिफ्ट कर रहा है, तो ये जो, जो पूरा किसी वेलोसिटी से ड्रिफ्ट कर रहा है उसके कारण जो एनर्जी है वो इस वाले टर्म में होगी। और जो रिलेटिव मोशन के कारण, रिलेटिव मोशन को आप ऐसा सोचिए, लगभग बोर मॉडल के टर्म्स में सोचिए, वो इलेक्ट्रॉन कभी अंदर की ऑर्बिट में होता है, कभी बाहर की ऑर्बिट में चले जाता है, तो उसके कारण जो एनर्जी में फर्क पड़ता है या वो सारा वो यहाँ कंटेंट है। ये रिलेटिव मोशन है ये। तो हम जब हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रा निकालना चाह रहे हैं, एनर्जी लेवल्स जिसे हम कह रहे हैं, वहाँ पे ये सेंटर ऑफ मास मोशन का कोई सेंस नहीं है। हम तो जिन्हें हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल्स निकालना चाह रहे हैं, वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के रेस्पेक्ट पे कितनी दूर है, अगर मैं बहुत रफली बोलूँ किस ऑर्बिट में है, हम वही तो कैलकुलेट करना चाह रहे हैं। तो ये वाला मोशन हमारे लिए अनइम्पॉर्टेंट है, ओके, ये ओवरऑल एक कांस्टेंट की तरह कंट्रीब्यूट करेगा, तो ये वही वाला पार्ट अलग हो जाता है। तो फिर आपको जो श्रोडिंगर इक्वेशन सॉल्व करनी है, तो इस पार्ट को अगर मैं एच वन लिखूं और इसको एच टू लिखूं, तो अब आप अपनी श्रोडिंगर इक्वेशन कुछ इस तरह से लिखते हैं पहले कि हैमिल्टोनियन साई पे एक्ट करेगा, साई आर वन are to सबका फंक्शन है, आर वन are to मतलब X one Y one Z one nucleus के coordinates, X two Y two Z two electron के कोऑर्डिनेट्स, सबका फंक्शन, और सिस्टम की एनर्जी। लेकिन आप यहाँ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स की ट्रिक अप्लाई करें कुछ इस, इस तरीके से, कि आप साई को माने, चाहे आप उसे आर वन आर टू का फंक्शन मान सकते हैं या इन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस की मदद से आप उन्हें सेंटर ऑफ मास और रिलेटिव कोऑर्डिनेट का फंक्शन मान सकते हैं। अब आप इक्वेशन में सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स ट्राई करें कि माना ये साई दो चीज़ों का प्रोडक्ट है, एक फंक्शन जो केवल रिलेटिव कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड करता है और दूसरा फंक्शन जो केवल सेंटर ऑफ मास कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड करता है। तो आप पाएंगे आपकी श्रोडिंगर इक्वेशन दो पार्ट्स में ब्रेक, ब्रेक हो जाएगी। एक पार्ट कुछ ऐसा होगा, ये वाला हैमिल्टोनियन जो रिलेटिव कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड करता है वो रिलेटिव वाले इस एफ पे एक्ट करेगा और उसके साथ एक आइगन वैल्यू इक्वेशन देगा, और वो आइगन वैल्यू इक्वेशन होगी हमारे इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल्स। और एक ये दूसरा वाला जो पार्ट है ये भी एक आइगन वैल्यू इक्वेशन देगा, लेकिन उसमें पोटेंशियल टर्म नहीं होगा। हैमिल्टोनियन केवल काइनेटिक टर्म है, ये इस जी वाले पार्ट पे एक्ट करेगा और राइट हैंड साइड में सम एनर्जी इंटू जी यहाँ भी मिलेगा, लेकिन वो एनर्जी कौन सी है, सेंटर ऑफ मास मोशन की एनर्जी है, तो उसको आप या तो कांस्टेंट या जीरो सेट कर सकते हैं। तो ये वाला पार्ट बेसिकली आपकी कंप्यूटेशन में अनइम्पॉर्टेंट है, but you have to show this at least once कि हाँ यहाँ भी two body problem one body problem में रिड्यूस होती है। तो मैंने ये दो इक्वेशंस यहाँ पे लिखी नहीं है, लेकिन अब ये वाली जो इक्वेशन है रिलेटिव कोऑर्डिनेट वाली इक्वेशन, हम उसी से स्टार्ट करते हैं। अगले लेक्चर्स में जब मैं इक्वेशन लिखूंगा तो आपको ये रियलाइज़ करना है, वो जो हमने श्रोडिंगर इक्वेशन लिखी है से हाइड्रोजन एटम के लिए टू बॉडी प्रॉब्लम से, वो हम रिड्यूस करके वन बॉडी प्रॉब्लम में रिड्यूस कर चुके हैं। सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स ने एक बार हमारी मदद कर दी है, तो उससे सेंटर ऑफ मास मोशन को मैंने अलग कर दिया। और centre of mass motion basically किस तरह का है, फ्री पार्टिकल का, उसके उसमें पोटेंशियल नहीं है, थ्री डायमेंशन में फ्री पार्टिकल, ओके। तो वो फ्री पार्टिकल मोशन है, उसके ओवरऑल एनर्जी को, को एडिटिव कांस्टेंट की तरह है, उसे हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे केवल सॉल्व करनी है रिलेटिव कोऑर्डिनेट्स में श्रोडिंगर इक्वेशन बेसिकली। तो नेक्स्ट लेक्चर में अब हम इसकी मैथमेटिक्स में जाएंगे, which will take some amount of working, but that would come next over here. But I will just again start with the Schrodinger equation. So with that, uh, I conclude this lecture. Uh, thank you everybody.